जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ जिसको दिखने लगे ये आठ संकेत, तो उसके शरीर में माता काली रम चुकी है पूरी तरह से। कितने दिन में माता काली उस व्यक्ति से बात करने लगेगी, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाली हूँ। जैसे कि आपने देखा है, जब किसी भी इंसान के ऊपर, किसी भी व्यक्ति के ऊपर कोई ऊपरी वादा, भूत प्रेत की चीज़ होती है और उस चीज़ को उसके शरीर में रहते रहते काफ़ी समय हो जाता है, जैसे कि पाँच साल, तीन साल, दस साल, एक साल, इतना समय हो जाता है। जब उसको कोई अच्छा भगत मिलता है तो वो बताता है कि ऐसी ऐसी चीज़ है और ये चीज़ आपके शरीर में पूरी तरह से रम चुकी है और इसको निकलने में थोड़ा समय लगेगा। फिर वो उस उसका उतारा करता है, सब कुछ करता है, लेकिन उतारे काफ़ी लग जाते हैं ताकि वो जो शरीर में रम चुकी है चीज़ उसको निकालने में। अब ऐसे ही आप पूजा पाठ करते रहते हैं, मंत्र जाप करते रहते हैं माता काली के, तो माँ काली की जो शक्ति है वो भी आपके शरीर में रम जाती है पूरी तरह से। अब जिसके शरीर में माता काली की शक्ति रम जाती है उस व्यक्ति को बार बार सपने के माध्यम में और हकीकत में यही चीज़ें दिखने लगती है, यही संकेत दिखने लगते हैं जो आठ संकेत बताने वाली हूँ। यदि आपको इन आठ संकेत में से एक या दो या तीन, आठों में से एक भी संकेत आपको मिलता जुलता दिखाई दे कभी भी जीवन में, तो समझ जाना आपके शरीर में माता काली की शक्ति रम चुकी है और कितने दिन में वो आपसे बात करने लगेगी। सब कुछ मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाली हूँ। लेकिन बताने से पहले आप सभी को एक खुशखबरी देना चाहती हूँ। जिस चीज़ का था आपको इंतज़ार, वो चीज़ अब मैं आपको देने जा रही हूँ। सौ के सब्सक्राइबर के लिए मैंने आपसे कहा था और आपने उसको पूरा किया, इसीलिए मैंने आपको कहा था कि मैं आपको अपना नंबर दूंगी जिससे आप मुझसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं। तो आज मैं आपको तीनों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नंबर दूंगी, उस नंबर से आप मुझे कॉल करके बात कर सकते हैं। जो पूछना चाहते हैं वो पूछ सकते हैं, उपाय पूछना चाहते हैं वो भी पूछ सकते हैं, सब कुछ आप पूजा पाठ से रिलेटेड पूछ सकते हैं। लेकिन कॉल करने का भी समय होगा एक, उसी समय पे आपको करना है। ऐसा नहीं है कि आप हर समय करते रहेंगे, हर समय आपको वो नंबर नहीं लगेगा। जिस समय आपको मैं बताऊंगी उसी समय आपको कॉल करनी है। अब जैसे ही आप मुझे कॉल करेंगे मैं सबकी समस्याओं का हल माँ काली की कृपा से कर पाऊँगी, अगर आप मुझे अपनी समस्या बताएंगे, ठीक है। तो अब आपसे उम्मीद है एक मिलियन सब्सक्राइबर की, जल्दी जल्दी एक मिलियन सब्सक्राइबर करा दो, उसके बाद आपको मेरा फेस देखने को मिलेगा, फिर मैं आपको अपना फेस दिखा के वीडियो बनाया करूँगी। तो आठ संकेत मैं आपको बता रही हूँ जिसके शरीर में माता काली की शक्ति रम जाती है उस व्यक्ति को सपने के माध्यम में ये आठ संकेत दिखने लगते हैं। पहला संकेत बार बार माँ काली का मंदिर दिखना। दूसरा संकेत बार बार माता काली की मूर्ति दिखनी। तीसरा संकेत बार बार माँ काली को शरीर में महसूस करना। चौथा संकेत बार बार माता काली को सपने में देखना, अन्य रूपों में देखना, कन्या रूप में, औरत रूप में, बुढ़िया रूप में, हर रूपों में माता काली को बार बार सपने में देखना। पांचवा संकेत बार बार माता काली का या अन्य किसी भी दृश्य का सपना दिखाई देता है तो सपने में बार बार झटके लगते हैं। इस तरह की चीज़ आपके साथ होती है जब आपके शरीर में कोई भी शक्ति रम जाती है। छठवां संकेत, जिस व्यक्ति के शरीर में माता काली की शक्ति रम जाती है उस व्यक्ति को बार बार पूजा पाठ के समय शरीर उसका हिलने लगता है और घबराहट सी उसको होने लगती है, उल्टी आने का मन होता है। इस तरीके का दृश्य आपके साथ तब होता है जब आप लोगों के शरीर में माँ काली की शक्ति रम जाती है। सातवां संकेत, जिसके शरीर में माँ काली की शक्ति रम जाती है उस व्यक्ति को अपने शरीर के हर अंग में हल्का फुल्का दर्द देखने को मिलता है। जैसे कि आपके भी होता होगा कभी कभी पूजा पाठ करते समय, तो इस तरह का दर्द अगर आपके शरीर में बना रहता है हल्का फुल्का नॉर्मल, तो समझ जाओ वो जो दर्द है वो किसी बीमारी का नहीं है, वो शक्ति का है, जो शक्ति आपके शरीर में रम चुकी है माँ काली की। आठवां लास्ट संकेत, जिस व्यक्ति के शरीर में माँ काली की शक्ति रम जाती है उस व्यक्ति को बार बार सपने के माध्यम में दो लड़की, दो कन्या या दो औरत या दो बूढ़ी औरत जोड़े में साथ दिखती है। अगर इस तरीके के संकेत आपको दिखाई दे रहे हैं तो आपके शरीर में महाकाली रम चुकी है, तभी आपको ये संकेत देखने को मिलेंगे। अब इनमें से एक या दो या तीन या चार या पाँच भी संकेत आपको मिलते जुलते कभी भी दिखाई दे या ऑलरेडी दिखते हैं तो कमेंट करके बताना ज़रूर। और मैं आपको बताऊं, आपके शरीर में माँ काली की शक्ति रम चुकी है और वो कितने दिन में पूरी तरह से खुल के आपसे बात करने लगेगी ये भी बता देती हूँ। देखिए, अगर आप जब आपके शरीर में जैसे ये संकेत मिले तो समझ जाओ शक्ति रम गई है। अब आप प्रतिदिन पूजा पाठ करते रहो करते रहो, कम से कम बीस पच्चीस दिन या एक महीना आपको लगेगा, माँ काली पूरी तरह से आपसे बात भी करने लगेगी। अगर आप डेली प्रतिदिन पूजा पाठ माता काली की करने लगोगे जब आपके शरीर में माँ की शक्ति रम जाएगी। तो चलिए दोस्तों, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। अगर आपको कुछ पूछना है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव, माता काली बाबा भोलेनाथ आप सभी की सारी मनोकामना पूरी करें, खुश रहें आप और आपका परिवार। जय माता काली, ओम नमः शिवाय, हर हर गंगे।